अब आते हैं पॉलिटी के ऊपर, पॉलिटी के बारे में बात करते हैं। येट अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। कंसिस्टेंटली prelims में सवाल पूछे जा रहे हैं और मेंस में तो जी एस टू के नाम से पूरा का पूरा पेपर ही पॉलिटी का होता है या मेजर पोर्शन उसमें पॉलिटी का आता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसकी सिर्फ एक ही किताब है या इसका सिर्फ एक ही सोर्स है और वो है M Laxmikanth. That's it, the end, end of the story. Laxmikanth के अलावा कोई और किताब पढ़ने की ना तो ज़रूरत थी कभी भी पॉलिटी के लिए, ना है ना कभी आएगी। ये किताब पढ़ लीजिए, बार बार पढ़ लीजिए, लगातार पढ़ लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। That's it, end of the discussion, end of the story. Prelims में कोई भी सवाल आए आपसे करते बनेगा, मेंस में भी कोई भी सवाल आए आपसे करते बनेगा। अब लक्ष्मीकांत की प्रॉब्लम यह है कि इसमें सोलह सौ के करीब पेजेस हैं। जब मैं जब मैंने पढ़ी थी तब इसमें इकहत्तर चैप्टर्स हुआ करते थे, अब सुना है कि अस्सी पचासी के आसपास चैप्टर्स हो गए। पूरी किताब आपको इक्वल एंथुसियाज्म के साथ में पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसमें खास आपने सेंट्रल गवर्नमेंट का जो टॉपिक है वो हो गया, स्टेट गवर्नमेंट का जो टॉपिक है जो आपको ऐसे ही समझ में आ जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट याद है तो स्टेट ऐसे ही याद हो जाता है। इसके अलावा directive principles of state policy हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हो गया कॉन्स्टिट्यूशन का, स्पेसिफिक स्पेसिफिक टॉपिक्स हैं। जैसे जैसे आप पढ़ोगे आपको समझ में आता चला जाएगा। आ, तो इनको जो है आपने प्रिपेयर करना है। मैं इसको अपने चैनल पर इनफैक्ट पूरा का पूरा लक्ष्मीकांत में पढ़ाऊंगा भी, तो इसके मैं वीडियो बना के डालूंगा, आप वहां से भी इसको रेफर कर सकते हैं। But the point is Laxmikanth ही आपने पढ़नी है और इसके जो शुरुआती पोर्शंस हैं, पार्ट वन जिसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात की गई है, फंडामेंटल राइट्स हैं, directive principles, fundamental duties, amendment of the constitution, ये सारी चीज़ें। पार्ट टू जिसमें सेंटर स्टेट रिलेशनशिप को बताया गया है कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से किया जाता है, इमरजेंसी क्या है, इमरजेंसी कितने तरीके की होती है, सेंटर की लिस्ट क्या है, स्टेट की लिस्ट क्या है, कंकरेंट लिस्ट क्या है, ये सारी चीज़ें। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट एंड उसके बाद में state government, then constitutional and non constitutional bodies. इतना जो है आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है। इसके अलावा भी इसमें बहुत कुछ दिया हुआ है, पंचायती राज एक अच्छा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फर्दर इसमें नेशनल इंटीग्रेशन, फलाना ढिकाना, दस तरीके की बातें दी गई हैं, बट इतना इतना पहले जो आपके तीन चार पार्ट जो तीन चार पार्ट्स हैं इनको आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। उसके बाद के टॉपिक्स आप देखना चाहें तो देखें, ना देखना चाहें तो ना देखें, डजेंट मैटर, बट इतना इतना आपने प्रिपेयर करना है। पार्ट वन जिसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, फंडामेंटल राइट्स और बाकी सारी चीज़ें हैं, अमेंडमेंट टू the constitution तक। पार्ट टू जिसमें सेंटर स्टेट रिलेशनशिप्स के बारे में बात की गई है। पार्ट थ्री जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात की गई है। पार्ट फोर जिसमें स्टेट गवर्नमेंट के बारे में बात की गई है। पार्ट फिफ्थ जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को डिस्कस किया गया और पार्ट सिक्स जिसमें नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को डिस्कस किया गया। कम से कम इतना जो है आपको पढ़ना ही पड़ेगा, इतना जो है आपने प्रिपेयर करना है। हो सकता है ये सात सौ आठ सौ पन्नों के आसपास हो जाए, सुनने में हो सकता है बड़ा भी लग रहा हो, बट जब आप पढ़ने बैठोगे तब समझ में आएगा कि इतना मुश्किल भी नहीं है, आसानी से याद भी होगा। प्लस पॉलिटी अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, हर बच्चे के इनफैक्ट या फिर मैक्सिमम बच्चों का जो है फेवरेट हो जाता है, तो आप लोगों को भी जो है इसमें मजा आएगा। इतना इतना आपने पढ़ना है। हो सकता है इसके अलावा भी पाँच सौ सात सौ पन्ने एडिशनल दिए हों, देख लीजिएगा, उसमें से कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक लगता है तो आप पढ़ सकते हैं, नहीं लगेगा तो नहीं पढ़िएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मगर इतना इतना जो है लक्ष्मीकांत आपने पढ़नी है और अच्छे से इसको प्रिपेयर करना है। इतना आप कर लेते हैं तो फिर आप चाहे प्री के लिए बैठे हैं चाहे मेंस के लिए बैठे हैं, दोनों के लिए आपका सारा का सारा जो कंटेंट है वो प्रिपेयर हो जाएगा। चलें आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इकोनॉमी के बारे में कि इकोनॉमी आपको कैसे प्रिपेयर करनी है।